नमस्कार मित्रों, Learn is in smart में आपका स्वागते, लिख्टे संद सुरू करेंगे, स्टार्ट आदर्निये, मुख्य नया धीस, बहुत ही पीडा और चिंता के साथ हमने ये खत लिखने की जरुरत महसूस की है जिस से हाल के समय में इस अदालत द्वारा लिये गए कुछ फेशलों पर आपका ध्यान आकरश्ट कर सकें इन फेशलों ने पूरी नयाइक प्रणाली और हाइकोर्ट की आजादी पर प्रतिकूल प्रभाव डालने के साथ ही मुख्य नयादीस कार्यालाई की प्रसासनिक कार्य पद्धती पर गहरा असर डाला है कलकत्ता बॉम्बे और मद्रास हाइकोर्ट की इस्तापना के बाद से ही नयाइक प्रणाली की अपनी कुछ परंपराएं और मान्यताएं इस्तापित हुई हैं इनी परंपराओं को इस अदालत ने भी स्विकार किया जिसकी इस्तापना इनके करीब एक सदी बाद हुई इन परंपराओं का आधार एंगलो सेक्षन, विदी सास्त्र और व्यवार रहा है मुखिन एधीस के रोस्टर या कारे तालिका बनाने का विशे साधिकार इनी इस्तापित सिद्दान्तों में से है बहु संख्यत अदालती प्रनाली में कारे के उचित, निस्पादन और विशे की गंभीरता, सभाव और जरूरत के अनुसार कौन सा मामला किस सदस से कोर्ट के पास जाएगा इसका निर्धारन किया जाता है मुख्यने अधीस के पास रोस्टर निर्धारित करने से जुड़ी परमपरा इस बात पर निर्धारित की गई थी कि अदालतों में काम का निस्पादन अनुसासित और उचित तरीके से हो इसका अर्थ C.J.I. की वरिश्टता को स्विकार करना नहीं था इस देश के विदी सास्तर में ये एक पूरी तरह से इस्थापित तत्य है की मुख्यने अधीस अपने सहकरीमियों में सिर्फ परतम हैं उनसे ज़्यादा या कम नहीं रोष्टर के निर्मान में उन्हें निर्देशित करने के लिए पूर्व इस्थापित और समय की कसोटी पर परखे गए सिद्दान्त हैं चाहे वो किसी मामले या विशेस मामले में नयाधीसों की संख्या या संगठन तय करने की बात ही क्यों न हो इन शिद्दान्तों से ही तय दूसरा नियम यह है कि रोष्टर में इस अदालत समेत किसी भी नयाईक इकाई की ओर से हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा नहीं संगठनात्मक या न संख्यात्मक आधार पर इन दो नियमों को नहीं मानने से न सिर्फ अप्रिय और अरुची कर नतीजे आएंगे बलकि इस संस्थान की निष्टा और अकंडता पर भी सवालिय निसान खड़े होंगे इसकी वज़ा से होने वाले उथल पुथल की बात तो कल्पना भी नहीं की जा सकती हमें बड़े ही दुखे साथ ये कहना पड़ रहा है कि पिछले कुछ दिनों से इन दो नियमों का पालन नहीं किया जा रहा ऐसे कई उदाहरन देखने को मिले हैं जब ऐसे कई मामले जिनका देश और इस अदालत के ऊपर दूर गामी प्रभाव हो सकता है को बिना किसी और चित्ते वो विशेश कारणों से अपनी पसंद की बेंच को दे दिया गया इसे किसी भी कीमत पर रोका जाना चाहिए इन मामलों का ब्योरा हम यहां नहीं दे रहे हैं क्योंकि ऐसा करने से इस सम्मानित संस्ता को सर्मिंदगी उठानी होगी पर यह ध्यान देना होगा कि इन मामलों से संस्तान की प्रतिष्टा धुमिल हो चुकी है इन प्रकरणों पर विचार के बाद हमें उचित लगा कि आपका ध्यान 27 अक्टूबर 2017 को आरपी लूथरा बनाम भारत सरकार मामले में आए हादेश की और दिलाएं इस मामले को निस्पादित करने की प्रकिरिया मेमोरंडम ओप प्रोसीजर तै करने में और देर करना देश हित में नहीं होगा ये समझना कटिन है कि जब ये प्रकिरिया तै करने का हदिखार इस अदालत की समीधान पीट को Supreme Court Advocates on Record Association बनाम भारत सरकार मामले में दिया गया था तो कोई और बेंच इस पर सुनवाई कैसे कर सकती है उपरोक्त विशे के साथ समीधान पीट के फेसले पर पांच जजों के कोलेजियम जिसमें आप भी हैं में काफी विस्तार से चर्चा के बाद मेमोरंडम ओफ प्रोसीजर तै किया गया था इसके बाद ही मार्च 2017 में ततकालिन मुख्य नयदीस ने इसे भारत सरकार को भेजा था भारत सरकार ने इस पर कोई परतिक्रिया नहीं दी और इस चुपी के मद्दे नजर एसा समझा जाना चाहिए कि कोलेजियम द्वारा तै मेमोरंडम ओफ प्रोसीजर को सुप्रेम कोल्ट एडवोकेट्स अन रिकॉर्ड एसोसियेशन पर हादेश को देखते हुए भारत सरकार ने स्वीकार कर लिया है इसे देखते हुए ऐसा कोई और चित्त या मौका नहीं दिखता है कि इस बेंच को इस मेमोरंडम ओफ प्रोसीजर के ऊपर कोई टिपणी करनी पड़े या मामले को लटका कर रखा जाए 4 जुलाई 2017 को इस अदालत की साथ जजों की कंड़ पीट ने जस्टिस करनन मामले पर फेसला दिया था इस निर्णे में आरपी लूथरा से संबंदिक हम मैंसे ही दो जजों ने ये टिपणी की थी की जजों की नियूपती प्रकिरिया पर फिर से विचार करने की जरुरत है और ऐसे मामलों में महाभियोग की बजाए सुधारात्मक प्रकिरिया अपनाए जाने की जरुरत है मेमोरंडम ओप प्रोसीजर विशय से संबंदिक कोई भी चर्चा पूर्ण पीट के आगे मुख्य नय अधीस के समक्स ही की जा सकती है एसे गंभीर विशय पर अगर नय पालिका को निर्णय लेना पड़े तो भी सिर्फ समीदान पीट इसके लिए सक्षम है इस महतुपौन गटना क्रम को बहुत ही गंभीरता से देखे जाने की जरुरत है आदर्णिय मुख्य नय अधीस अपने कर्तव्यों से बंदे होते हुए इस जटिल परिस्तिती के समाधान को बात देहें उन्हें कोलेजियम के सदस्यों से पूरी चर्चा के बाद और बाद में अगर जरुरत हो तो अन्ने जजों के साथ भी बात करके सुधारात्मक कदम उठाना चाहिए 27 अक्टूबर 2017 को आरपी लूत्रा बनाम भारत सरकार मामले में दिये आदेश के मुद्दे को जब आपके द्वारा उचित तरीके से सुल्जा लिया जाएगा और जरुरत हुई तो हम आपको अन्न ऐसे न्याइक आदेशों के बारे में भी विशेश रूप से बताएंगे जिन पर भी इसी तरह विचार किया जाने की जरुरत है स्टॉप दोस्तों डिक्टेशन कैसी लगी कमेंड करके जरुर बताएं और लाइक और शेयर करें धन्यवाद